ये मेरे पीछे ये किस कौन है, ये कहां का कैंपस है, ये क्या है, ये क्या बताने वाला हूं मैं, ये सारी जानकारी अभी स्टार्ट होने वाली है। ये बताने से पहले दोस्त मेरी बात को जरा गौर से सुनिएगा। और वो क्या कि जो डॉक्टर साहब सीरीज जो चल रही है, जिसमें अभी तक जितनी भी क्लासेस हुई हैं, आपको एक ही बार में सारी की सारी क्लासेस देखनी है, सब कुछ एक बार में ही सब कुछ देखना है, तो दिए गए डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है डॉक्टर साहब सीरीज का, उस पर जरूर जाकर क्लिक करिएगा। ये जानकारी अभी आने वाली है, लेकिन उससे पहले वो लिंक बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वहां पर सब कुछ मिलेगा आपको, सारा का सारा, जितने भी क्लासेस हुई हैं डॉक्टर साहब की, वो सारी क्लासेस भी मिलेंगी, उनके आंसर की भी मिलेंगे, सब कुछ मिलेगा। चलिए शुरुआत करते हैं किसकी, हमारे आज के इस बहुत ही इंपॉर्टेंट मैसेज की। कहते हैं हमारा देश बदल रहा है, विकास कर रहा है। क्या वाकई आपको लगता है कि हमारा देश बदल रहा है, विकास कर रहा है? आज इसका एक एग्जाम्पल मैं आपको देने आया हूं कि यस, हमारा देश साइंस में तरक्की कर रहा है, वाकई विकास कर रहा है। अभी तक आप लोगों ने यही सुना था कि गवर्नमेंट के मेडिकल कॉलेजेस में जो फीस होती है बहुत कम होती है, प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस की फीस जो होती है, ट्यूशन फीस जो होती है, लाखों में, करोड़ों में होती है। अब आज आपको एक बहुत ही पुख्ता न्यूज के साथ मैं आपको एक मैसेज देने आया हूं। ये जो मेरे मेरे पीछे जो आप ये कैंपस देख रहे हैं, ये है एक मेडिकल कॉलेज का, जिसका इनॉग्रेशन प्रधानमंत्री मोदी जी ने 2023 में किया था। 25 मार्च 2022 को प्रधानमंत्री मोदी जी ने इस मेडिकल कॉलेज का इनॉग्रेशन किया था, जिसका नाम है Shri Madhusudan Sai institute of medical science and research, है ना। अब ये न्यूज जो है, या मैं बोलूंगा ये सुर्खियों में आ रही है न्यूज, क्या कि ये जो मेडिकल कॉलेज जो है ना, ये मेडिकल कॉलेज आपसे जीरो फीस लेगा आपकी NEET यूजी यानी MBBS या NEET पीजी एमडीएमएस की जो अगर तैयारी करते हैं उसके लिए कोई फीस नहीं है। सुनकर कितना अच्छा लग रहा है ना कि हम एक मेडिकल कॉलेज में गए और वहां पर कोई फीस नहीं है। देश तरक्की कर रहा है कि नहीं कर रहा? बिल्कुल कर रखा है, कर रहा है दोस्त। और ना जाने आगे ऐसे आगे आने वाले वर्षों में ऐसे कितने इंस्टीट्यूट्स आएंगे जो फ्री ऑफ कॉस्ट आपकी पूरी की पूरी एजुकेशन को करेंगे। और आपने सुना भी होगा कई विदेश विदेशी ताकतें, मतलब विदेशी देश ऐसे हैं, ताकतें नहीं, कई ऐसे विदेशी देश हैं जो एजुकेशन को फ्री करते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है बच्चों के लिए वहां पर एजुकेशन, हमारे इंडिया में नहीं है। तो उसकी एक मुहिम स्टार्ट हुई है, क्या कि ये जो मेडिकल कॉलेज जो है यहां पर NEET के थ्रू Admission होएगा। दोस्त एक एक चीज को ध्यान से सुनिएगा, Admission यहां पर NEET एग्जाम के थ्रू होगा। अगर आप MBBS में Admission लेना चाहते हैं तो NEET यूजी के थ्रू, है ना, और एमडीएमएस में अगर आप Admission ले रहे हैं तो NEET पीजी के थ्रू। जो NEET पीजी का अभी जो एग्जाम हुए थे उसका रिजल्ट भी आ गया। NEET यूजी का जो एग्जाम जो सात मई को होने वाला है, वो उसी एग्जाम के थ्रू आप इन मेडिकल कॉलेज में ही एंट्रेंस लेंगे, ये जो मेडिकल कॉलेज जो है। बट बात ये आ रही है कि कोई भी चीज अगर फ्री में दी जाती है तो उसकी कुछ वैल्यूज होती है, आपको पता होना चाहिए।
आप जो सात मई को जो एग्जाम देंगे, उसके एग्जाम देने के बाद में जब रिजल्ट आएगा, रिजल्ट आने के बाद में आपको इनकी जो वेबसाइट जो है, मैं आपको वेबसाइट भी दिखा देता हूं, आपको उस पर लॉगिन करना पड़ेगा। ये इनकी वेबसाइट है, आपको जस्ट गूगल पर डालना है श्री मधुसूदन साई मेडिकल कॉलेज। ये डालने के बाद में आपकी ये वेबसाइट खुल जाएगी, है ना। फिर इसमें आपको अप्लाई करना पड़ेगा। बेसिकली के ई ए कर्नाटका में है बेटा, ये ये मेडिकल कॉलेज कहां पर है? कर्नाटका में। और वहां पर कर्नाटका में जो एंट्रेंस जो होएगा, के ई ए वेबसाइट है इनकी, है ना, उसके थ्रू ही क्या होएगा, मेडिकल कॉलेज में आपको प्रवेश मिलेगा। सो दोस्त ध्यान से सुनिएगा एक एक बात को। ये कॉलेज है कर्नाटका में, और कर्नाटका आप जानते ही हैं साइंस, हमारा जो सदर्न पार्ट है इंडिया का, मतलब वहां पर मेडिकल कॉलेजेस, मेडिकल साइंस बहुत ही लाजवाब है। पहली बात तो आपको ये समझना है, तो बहुत अच्छा मेडिकल कॉलेज है। लेकिन बात वही आ रही है कि यहां के जो फाउंडर जो है उन्होंने अभी एक लेटेस्ट, मैं बोलूंगा एक न्यूज के साथ में उनका जब वो हुई थी, वार्तालाप हुई थी, तो उन्होंने ये सीधा सीधा बोला था कि भैया आप एक जोड़ी कपड़े में आइए, अपनी पूरी MBBS की डिग्री पूरी करिए या पीजी की डिग्री पूरी करिए, है ना, कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा, कोई FEES नहीं ली जाएगी। सुनने में कितना अच्छा लग रहा है ना, लाजवाब लग रहा है ना, लेकिन बात वही है क्या कि कोई भी चीज अगर मुफ्त में मिलती है तो उसका कुछ वैल्यूज होती हैं। और क्या वैल्यूज हैं, क्या नॉर्म्स हैं, क्या कंडीशन है, क्या शर्तें हैं कि आपको यहां पर फ्री में पढ़ाया जा रहा है तो उसके बाद क्या बस जाओ? नहीं। अगर आप यहां पर MBBS की डिग्री पूरी करते हैं लगभग पांच साढ़े पांच साल, तो उतने ही साल आपको यहां पर सेवा करनी पड़ेगी। अगर आप पीजी करते हैं यहां से तीन साल की, तो उतने ही साल आपको यहां पर सेवाएं देनी पड़ेगी, सर्विस करनी पड़ेगी। अब यह ध्यान में रखकर चलिएगा अपने दिमाग में कि अगर आप इस मेडिकल कॉलेज में जा रहे हैं तो आपको उन नॉर्म्स को फुलफिल करना पड़ेगा, उन शर्तों को फुलफिल करना पड़ेगा। तो ये तो बहुत अच्छी बात है ना यार, ये तो आप डॉक्टर बन के क्या कर रहे हैं, है ना, एक सेवा ही तो है, जन सेवा ही तो है, है ना। तो यहां पर भी वो भी तो यही चाह रहे हैं कि जन सेवा करिए। आपको मुफ्त में पढ़ाई दी जा रही है, आपको एजुकेशन दी जा रही है, जितने साल आपको एजुकेशन मिलेगी उतने साल आप मुफ्त में पढ़ाई करिए और उसके बाद में अपनी सेवाएं दीजिए। जो भी आपने पढ़ा है वो मानव कल्याण में लगाइए ना दोस्त। तो मेरे ख्याल से ये तो सबसे बेहतरीन ऑप्शन रहेगा आपके लिए। लेकिन बात वही आ रही है, सर कैसे होएगा? दोस्त Admission आपका उसी एग्जाम के थ्रू होएगा, NEET यूजी के थ्रू होएगा। सर सीट कितनी है, मैं आपको यह भी क्लियर कर देता हूं। देखिए यहां पर MBBS के लिए इनको सीट जो अलॉट हुई थी वो कितनी हुई है, डेढ़ सौ, है ना, जिसमें से जिसमें से इस साल इनको सौ सीट पूर्ण रूप से इनको अलॉट की गई है। लेकिन इन्होंने बोला है क्या कि भैया हमको सिर्फ पचास सीट पर ही Admission लेना है, फिफ्टी सीट्स पर, पचास सीट पर ही Admission देंगे, है ना।
और वो 50 बच्चों पर पूरी अच्छे से देखरेख करके, उनको अच्छे से पढ़ाई करा के, उनको बढ़िया एजुकेशन दे के, उनको एक बढ़िया डॉक्टर बनाएंगे। ये इनका लक्ष्य है। ठीक है, सो 50 सीट। अब आप खुद इमेजिन करिए, फ्री में एजुकेशन अगर मिल रही है और सीटें अगर कम हैं तो आप जान सकते हैं इतना कि भैया मार्क्स कट ऑफ ज्यादा जाएगी इस कॉलेज के लिए जो कर्नाटका में है। सो, uh, ये एक छोटी सी जानकारी मुझे देनी थी। I hope आप सभी को ये चीज अगर पहले से पता है वेरी गुड, नहीं पता है तो अभी से लग जाइए पढ़ाई में, क्योंकि आगे आने वाले वर्षों में ऐसी ना जाने कितनी संस्थाएं होंगी जो आपके भले के लिए बहुत कुछ करेंगी। हमारे इंडिया में वैसे ही डॉक्टर्स की बहुत कमी है, है ना, तो उस कमी को पूरा करने के लिए ऐसी ऑर्गेनाइजेशन आगे आ रही हैं, आप, आपके भले के लिए ऐसी ऑर्गेनाइजेशन आगे आ रही हैं। ऐसे बच्चे जो आर्थिक रूप से समृद्ध नहीं हैं, जो प्राइवेट कॉलेजेस की फीस नहीं दे सकते हैं, उनके लिए ऐसी ऑर्गेनाइजेशन सामने आ रही हैं। तो मेरा सैल्यूट है दोस्त ऐसी ऑर्गेनाइजेशन को, ऐसी संस्थाओं को जो आपके बारे में इतना सोचते हैं। ठीक है, रही बात बेटा <clears throat> आज की क्लास की, तो वो हम कल कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि कल हम क्या करने वाले हैं। पूरा neet में जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ का एनसीईआरटी का जो डायग्राम्स है वो हम सारा का सारा डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, सो मिलेंगे हम कब? कल उसी टाइम पर 12 बजे। ठीक है, और <clears throat> इसको एक बार इनकी वेबसाइट पर जाकर देखिएगा, है ना, और किसी भी जगह Admission लेने से पहले पूरी पुख्ता जानकारी होना भी जरूरी है। ये तो जस्ट एक न्यूज आई थी और ये बताना बहुत जरूरी भी था आप सभी को। ठीक है, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। Thank you so much.